बच्चों, आज मेरे घर में मेरे ज़रूरत की बहुत सारे सामान है वो ख़त्म हो चुका है, स्पेशली राशन। और मेरे पास इतना समय भी नहीं क्योंकि मेरे घर में इतना काम है कि मैं बाज़ार जा कर के उसे लेकर आ सकूँ। इस स्थिति में मैं क्या कर सकती हूँ? बिल्कुल सही, मैं एक काम करती हूँ, मैं अपने सामान को ऑनलाइन ऑर्डर कर देती हूँ। आइए चलिए करते हैं हम ऑनलाइन ऑर्डर। ओके, इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले ब्राउज़र या एप्लीकेशन। ये क्या होता है बच्चों, जिन एप्लीकेशन से हमें हमें आवश्यकता की चीज़ें मिलेंगी उन एप्लीकेशन को सर्च करते हैं या हम उसे सर्च इंजन भी कहते हैं। तो चलिए हम देखते हैं पहले सर्च इंजन। ओके, मेरे आवश्यकता की चीज़ें इस ब्राउज़र में मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे चीज़ें थोड़ी महंगी हैं। आइए दूसरा एप्लीकेशन सर्च करते हैं और कंपेयर करते हैं। दूसरा एप्लीकेशन मैंने सर्च किया, ओहो, अरे वाह, इसमें तो मुझे 30% डिस्काउंट और बहुत सारे डिस्काउंट्स दिखा रहे हैं, buy one get one free जैसे ऑफ़र भी हैं। मैं एक काम करती हूँ, मैं अपने ज़रूरत के सामान को इसी ऐप से परचेज़ कर लेती हूँ। ओके, तो मैं इसको लिस्ट करती हूँ। जब तक मेरे सामान को मैंने लिस्ट कर दिया और डन। अब पेमेंट की बात आ रही है बच्चों, यहाँ दो प्रकार का पेमेंट दिख रहे हैं आप। पहला पेमेंट है कैश ऑन डिलीवरी और दूसरा पेमेंट है वो है online payment. Cash on delivery सही है, बट अगर मैं घर पर नहीं रही तो पेमेंट कैसे होगा? डिलीवरी तो कोई भी ले लेगा। एक काम करती हूँ, मैं ऑनलाइन पेमेंट कर देती हूँ। ठीक है, ऑनलाइन पेमेंट कैसे करते हैं अब चेक करते हैं। ओके, ऑनलाइन पेमेंट को ऑप्शन में गए, बैंक डिटेल्स डाले, उसमें अकाउंट नंबर, अपना क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड का नंबर और मेरा पिन जो मैं आपके साथ शेयर नहीं करूँगी, हम्म, ये सीक्रेट होता है। उसके बाद अमाउंट, टोटल अमाउंट को ओके कर दिया। ये ये हो गया मेरा ऑनलाइन पेमेंट। अब देखते हैं, इसमें मैसेज आ रहा है कि मुझे दो दिन में मेरा सामान मिल जाएगा। देखते हैं दो दिन में आता है कि नहीं। बच्चों देखिए, मुझे दो दिन में ये सामान जो मुझे बहुत जिसकी आवश्यकता थी मेरे घर पर ही मिल गया। तो बच्चों आप ये क्या देख रहे हैं, आपने यहाँ मुझे देखा ऑनलाइन शॉपिंग करते हुए। और आज का आपका टॉपिक है ई बिजनेस और अब इसे हम डिटेल में जानेंगे कि ई बिजनेस होता क्या है और ये ऑनलाइन शॉपिंग से किस तरीके से रिलेट करता है।
ई बिजनेस, जैसा कि ये नाम से स्पष्ट है, ई मतलब इंटरनेट। बच्चों, सारी जो शॉपिंग से रिलेटेड जितने भी क्रियाएं हैं, यानी हम व्यापार में जो क्रियाएं कहते हैं, व्यापार क्या है बच्चों? क्रय और विक्रय की क्रिया है। तो ये जो क्रिया है जब इंटरनेट के माध्यम से की जाती है तो इसे हम कहते हैं ई बिजनेस, राइट। अब देखिए इसमें क्या होता है, इंटरनेट यूज़र्स, जो कि आप मुझे देख रहे थे अभी, मैंने अभी जो एक्ट किया उसमें मैं एक इंटरनेट यूज़र थी। मैंने क्या किया, इंटरनेट के डिफरेंट ब्राउज़र्स को यानी एप्लीकेशंस को यूज़ किया। किस लिए? शॉपिंग करने के लिए। क्या शॉपिंग करनी थी? जो भी मेरी आवश्यकता की वस्तुएं हैं मुझे उसे खरीदना था। मैंने क्या किया, इंटरनेट के माध्यम से डिफरेंट ऐप्स पे उनको सर्च किया। जिन ऐप्स पर मुझे वो ऑफ़र्स पसंद आए या मुझे ऐसा लगा कि ये वस्तुएं सही कीमतों पर मुझे मिल रही हैं, मैंने वहाँ से उन्हें क्या किया, ऑर्डर कर दिया। उन वस्तुओं को क्या कर दिया मैंने, ऑर्डर कर दिया। ऑर्डर करने के बाद जब वहाँ पे बात आई पेमेंट की, तब मैंने आपको पेमेंट के दो तरीके समझाए, एक कैश ऑन डिलीवरी समझाई और एक मैंने आपको समझाया ऑनलाइन पेमेंट। तो मुझे जैसा सही लगा उस समय मैंने वैसे ही किया। और उसके बाद बात आती है सप्लाई की। तो जैसा कि आपने देखा कि मुझे जो हैंडओवर हुई डिलीवरी, मुझे जो मेरी आवश्यकता की वस्तुएं हैंडओवर की गई वही सप्लाई के अंतर्गत आई है। तो इससे स्पष्ट होता है कि बच्चों, जब ई बिजनेस की बात आती है तो ये जो बिजनेस या व्यापार होता है पूरी तरीके से इंटरनेट बेस्ड होता है, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या होती है, ये किन किन बातों में सहायता करता है, जैसे कि आपने एक्ट देखा। सबसे पहली चीज़, मुझे मेरे सामान को लेने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने घर बैठे ही सारी शॉपिंग कर ली। दूसरी चीज़, मेरे समय की काफ़ी बचत हुई, है ना। और तीसरी चीज़, मैंने उतने ही समय में अपने दूसरे काम भी पूरे कर लिए। तो बच्चों, ये है ई बिज़नेस या ई शॉपिंग के थ्रू ई बिज़नेस कैसे होता है, ये मैंने आपको बताया। अब अगर हम ई बिज़नेस का अर्थ समझें या ई व्यापार को अर्थ के रूप में समझें, तो सबसे पहले व्यापार को लेते हैं यानी बिजनेस को। जैसा कि आप अच्छे तरीके से जानते हैं, व्यापार के दो भाग हैं। पहला भाग है उद्योग यानी इंडस्ट्री और दूसरा भाग है वाणिज्य यानी कॉमर्स।
उद्योग क्या होता है, यानी इंडस्ट्री, इंडस्ट्री में क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग होता है। रॉ मटेरियल को या कच्चे माल को क्या किया जाता है, अंतिम उत्पाद में परिवर्तित किया जाता है। और अगर हम वाणिज्य यानी कॉमर्स की बात करें तो कॉमर्स क्या है, कॉमर्स के अंतर्गत क्या होता है, जो वस्तुएँ हैं उनको उत्पादन स्थल से उपभोक्ता तक पहुँचाने के लिए जितनी भी क्रियाओं को किया जाता है वे सारी क्रियाएँ किसमें आती हैं, कॉमर्स के अंतर्गत आई। तो अगर सीधे साधे शब्दों में कहा जाए तो व्यापार जो है उद्योग और वाणिज्य दोनों को मिलाकर ही किया जाता है। और व्यापार को हम कैसे परिभाषित करते हैं, व्यापार में कौन सी क्रिया होती है, व्यापार में जो होती है क्रय और विक्रय की क्रिया होती है। अब अगर हमने व्यापार का अर्थ समझ लिया है तो व्यापार का जो पहला भाग है उद्योग, तो औद्योगिक क्रियाएँ क्या-क्या हुई उन्हें और अच्छे तरीके से स्पष्ट समझते हैं। जो औद्योगिक क्रियाएँ होती हैं उसमें उत्पादन प्राप्त करना, स्टॉक प्रबंधन करना, उत्पाद का विकास करना, लेखांकन एवं वित्त, ये सारी क्रियाएँ औद्योगिक क्रियाओं के अंतर्गत हम लेते हैं। उसी तरह हम कॉमर्स को यानी वाणिज्यिक क्रियाओं को अच्छे से समझें तो कौन सी क्रियाएँ होती हैं, उसमें माल के बारे में जानकारी, आदेश देना, सुपुर्दगी देना, भुगतान करना, ये सारी जितनी भी क्रियाएँ होती हैं वो वाणिज्यिक क्रियाओं के अंतर्गत आती है। तो ये तो हो गया व्यापार। अब ई व्यापार को अगर और अच्छी तरीके से स्पष्ट समझें तो ये जो सारी व्यापार की क्रियाएँ हैं जब इंटरनेट बेस्ड होती हैं तब क्या होता है, तब इसे हम ई व्यापार कहते हैं। इंटरनेट बेस्ड आप लोगों ने अच्छे तरीके से एक एक्ट के माध्यम से समझ लिया है कि इंटरनेट बेस्ड व्यापार होता क्या है, जैसे कि मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया। अब हमने ई बिजनेस समझ लिया। ई बिजनेस को जानने के बाद आइए अब हम देखते हैं कि ई बिजनेस की कार्य प्रणाली क्या है। जो ई बिजनेस की कार्य प्रणाली हम देखेंगे उसमें सबसे पहले हम देखते हैं, इसके जो पहला स्टेप है वो कहता है संबद्ध वेबसाइट की खोज यानी सर्च ऑफ रिलेवेंट वेबसाइट। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि मुझे जिन वस्तुओं की ज़रूरत है मैं उनको क्या कर रही हूँ, डिफरेंट एप्लीकेशंस या ब्राउज़र्स में चेक कर रही हूँ। जैसे कि कुछ ब्राउज़र्स आप बहुत अच्छे से जानते हैं, कुछ फ्लिपकार्ट हुए, अमेज़ॉन हुए, बेस्ट प्राइस हुआ, डी मार्ट हुआ, ये लोग खुद अपने एप्लीकेशंस को रन करते हैं या अपने ब्राउज़र्स रन करते हैं। ये इंटरनेट पे आपको अवेलेबल होते हैं। तो ये वो वेबसाइट या पोर्टल्स या ब्राउज़र्स हैं जिन पर आप अपने पसंद की वस्तुओं को सर्च करते हैं। जैसे कि आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि आज का जो जीवन है, यहाँ पे अक्सर लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं। इन दौरान आप सभी इन ब्राउज़र से अच्छी तरीके से वाकिफ़ हैं। फिर बात आती है वेबसाइट में इच्छित उत्पाद या सेवा की तलाश करना, सर्च फॉर डिज़ायर्ड प्रोडक्ट और सर्विसेज ऑन द वेबसाइट. जैसे कि मैंने आपको एक्ट में बताया कि मुझे जिन वस्तुओं की आवश्यकता थी, मैंने क्या किया, उनको सर्च किया या उनको खोजा। अब मुझे मिल तो गया था, लेकिन मुझे क्या लगा उस समय कि कुछ वस्तुओं के दाम ज़्यादा बताए, तो मैंने फिर दूसरा एप्लीकेशन सर्च किया जहाँ पर मुझे ऑफर्स मिले, तो मैंने क्या किया, उस प्रोडक्ट को पहले एप्लीकेशन से या पहले ब्राउज़र से न लेकर के मैंने दूसरे ब्राउज़र से ख़रीद लिया। ब्राउज़र या फिर कह सकते हैं दूसरी वेबसाइट पोर्टल पे जो दिखा रहा था, मान लीजिए एक कह सकते हैं कि ए पोर्टल से न ख़रीद करके या ए वेबसाइट से न ख़रीद करके मैंने उसको बी वेबसाइट से ख़रीद लिया। आगे बढ़ते हैं, जो तीसरा ई बिजनेस का कार्यप्रणाली के अंतर्गत जो तीसरी आती है वो है पूर्तिकर्ता के साथ समझौता, नेगोशिएशन विद सप्लायर्स। अब अगर ऐसा होता है कि नेगोशिएशन यानी समझौते के दौरान ऐसा कुछ समझौता बनता है उपभोक्ता और पूर्तिकर्ता के बीच कि वस्तु के पहुँचने पर कुछ दाम हैं वो उनको कम करके दिए जाएंगे या कुछ ऑफर्स उस समय इंक्लूड हो रहे हैं जो जिनकी टाइम लिमिट ख़त्म हो गई है लेकिन एक सेकेंड पहले ही उन्होंने वो परचेज़ किया है, तो वो सप्लायर्स उनको उस चीज़ के लिए अलाउ करते हैं कि नहीं आप भाई आपका ये प्रोडक्ट पहले के रेट में ही मिलेगा। तो इस तरह के अगर कोई निगोसिएशन या समझौता होता है सप्लायर से, तो वो भी ई बिज़नेस के अंतर्गत उस वेबसाइट में ही होता है। उसके बाद बात आती है, हाँ और एक बात, ये जो समझौता होता है इसके लिए जो नंबर नीचे दिया होता है उस वेबसाइट पे प्रोडक्ट के नीचे कि आप इस पर्सन से अगर कोई समस्या होती है तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, उस नंबर पे कांटेक्ट कर के जो उपभोक्ता है वो पूर्तिकर्ता से समझौते कर सकता है या उस उत्पाद के बारे में जो भी चर्चा करना चाहता है वो चर्चा कर सकता है। इसके बाद बात आती है भुगतान करना, मेकिंग पेमेंट। जैसे कि मैंने बताया कि जो है ये इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र के थ्रू होता है। डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके जो है आप भुगतान कर सकते हैं ऑनलाइन, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि हम ई बिज़नेस की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ई बिजनेस की बात कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर जो हम भुगतान की चर्चा करेंगे वो ऑनलाइन फंड ट्रांसफ़र की चर्चा करेंगे, जो कि किसके द्वारा की जाती है, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड। डेबिट कार्ड क्या होता है और क्रेडिट कार्ड क्या होता है, इसके पहले के पार्ट में मैंने आपको उसके बारे में डिटेल में बताया हुआ है। और लास्ट में बात आती है सुपुर्दगी यानी डिलीवरी की। देखिए बच्चों, डिलीवरी भी जो होती है दो प्रकार की होती है, ठीक है। एक डिलीवरी होती है ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूशन, जिसे हम कह सकते हैं ऑनलाइन वितरण, और एक जो डिलीवरी होती है वो होती है फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, जिसे हम हिंदी में कहते हैं भौतिक वितरण। अब ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूशन किसका होगा? मान लीजिए आपने कोई टिकट बुक कराई, ट्रेन की टिकट बुक कराई या एयरलाइंस की टिकट बुक कराई, तो उसके लिए क्या होगा, आपके मेल पे वो टिकट आ जाएगी, ठीक है। तो ये हुआ ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूशन, है ना। इसी तरीके से अगर मैंने वस्तुएँ मंगवाई हैं, है ना, वस्तुएँ मंगवाई हैं, तो वो क्या होगा, हमें भौतिक रूप में मिलेगा, तो उसे हम किसमें कहेंगे, फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन के तहत कहा जाएगा कि वो जो है उन्होंने जो सुपुर्दगी दी है वो फिजिकली डिस्ट्रीब्यूट की है। तो बच्चों, ई बिजनेस कार्य प्रणाली में भुगतान के बाद डिलीवरी भी हो गई। अब डिलीवरी के बाद एक और बात आती है, वो है आफ्टर सेल सर्विसेज की। मतलब जब उपभोक्ता ने वस्तु खरीद ली है लेकिन उसके बाद भी उसको किस तरीके की सेवा प्रदान की जाए, तो बच्चों ये कार्य भी करना इस कार्य प्रणाली के अंतर्गत आता है। अगर कोई वस्तु खराब हो जाती है निर्धारित समय के अंतर्गत या कोई समस्या उत्पन्न हो जाती है, तो इसके लिए ये ई बिज़नेस जो लोग चलाते हैं या आप ई बिज़नेस के वेबसाइट या पोर्टल पे कंप्लेंट डाल सकते हैं और उसके अगेंस्ट में या उसके तहत हम कह सकते हैं वह कार्यवाही की जाएगी और आपको या तो वस्तु बदल कर दी जाएगी या क्या किया जाएगा, कोशिश की जाएगी कि आपकी समस्याओं को सुलझाया जाए। तो इस तरीके से हमने जो है ई बिज़नेस की कार्यप्रणाली को अच्छी तरीके से जाना है। आगे हम देखते हैं कि ई बिज़नेस का क्षेत्र क्या है। बच्चों, ई बिज़नेस का क्षेत्र बहुत व्यापक है। ये केवल छोटे से शहर में ही नहीं, जैसे कि आप जानते हैं ये नेशनल इवन इंटरनेशनल लेवल पे भी ये कार्य करता है। अब अगर हम ई बिज़नेस के क्षेत्र को जानें तो अगर हम इसे व्यापार के रूप में देखते हैं तो वो कुछ इस प्रकार होगा। जैसे कि आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि ये जो ई बिज़नेस है वो दो छोटे राज्यों में ही नहीं, पूरे देश में ही नहीं, बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे भी ये बिज़नेस किए जाते हैं। ठीक है बच्चों, अब ये जो होता है इसके अंतर्गत वे सभी प्रकार के व्यवहार आते हैं जिसमें कि उत्पादन, वित्त, विपणन, कर्मचारी प्रशासन एवं प्रबंधन की सारी क्रियाओं को इनमें शामिल किया जाता है। और अगर ई बिजनेस के क्षेत्र को हम देखें तो उनको इन पांच क्षेत्रों में बांटा गया है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सबसे पहला क्षेत्र है व्यवसाय से व्यवसाय, जिसे हम कहते हैं B to B commerce, business to business commerce. जैसे कि शब्द से ही स्पष्ट है, बी टू बी कॉमर्स यानी बिजनेस टू बिजनेस कॉमर्स, यहाँ पे दोनों जो पक्ष हैं वो बिजनेस के हैं। अब ये एक दूसरे के साथ व्यापार कैसे करेंगे? अगर हम इसको एक छोटे से उदाहरण के माध्यम से समझें, यदि किसी व्यापारी का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या वो उत्पादन करता है किसी वस्तु का, तो उसे उसके लिए किस चीज़ की आवश्यकता होगी? रॉ मटेरियल यानी कच्चे माल की। तो ये कच्चा माल क्या करेगा, वो दूसरे व्यापारी से खरीदेगा। तो यहाँ पे पहला व्यक्ति भी व्यापारी है और दूसरा व्यक्ति भी व्यापारी है, तो उन दोनों के बीच जो व्यापार होगा वो बी टू बी कॉमर्स के अंदर आएगा। आई बात समझ में? मतलब पहला व्यक्ति कौन है? मैन्युफैक्चरर यानी उत्पादनकर्ता। उसे अपने वस्तुओं के उत्पादन के लिए क्या चीज़ की आवश्यकता है? रॉ मटेरियल यानी कच्चे माल की आवश्यकता है। और ये कच्चा माल वो कहाँ से खरीदेगा? दूसरे व्यापारी से। अब ये दूसरा व्यापारी भी क्या करेगा? उस पहले व्यापारी को कच्चा माल बेचेगा। तो यहाँ पे किस तरीके का बिजनेस हुआ? बी टू बी बिजनेस हुआ। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं अगला बिजनेस कौन सा है। अगला है व्यवसाय से ग्राहक यानी बी टू सी कॉमर्स। जैसे कि मैंने आपको अभी एक्ट में दिखाया, मैं एज ए कस्टमर यहाँ पे थी और जो पोर्टल्स ऑनलाइन चल रहे थे या जिन ब्राउज़र्स पे मैंने सर्च किया, सर्च इंजन भी कह सकते हैं, वो क्या थे, वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं या जो उनके ओनर्स हैं वो लोग क्या हैं, व्यवसायी हैं। तो ये जो व्यवहार हुआ या ये जो कॉमर्स हम कह सकते हैं, ये बी टू सी कॉमर्स के अंतर्गत आया। ये जो बिज़नेस हुआ बी टू सी कॉमर्स के अंतर्गत आया है। अब ये जो बी टू सी कॉमर्स है बच्चों, ये twenty four into seven available है, मतलब 24 घंटे, 24 घंटे सातों दिन अवेलेबल है। आप कभी भी आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं, चाहे आपको आपके किराने का सामान की आवश्यकता हो, चाहे आपको आपके लिए ज्वेलरीज चाहिए, आपके लिए कपड़े चाहिए, आपके बाथरूम का सामान चाहिए या कुछ डिज़ाइनर ड्रेसेस चाहिए या इसके अलावा आपको कुछ डेकोरेशन का सामान चाहिए, गिफ्ट्स चाहिए, कुछ भी चाहिए, तो आप इन ब्राउज़र्स के माध्यम से क्या कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन क्या कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। तो इसीलिए इस बिज़नेस को क्या कहा जाता है, व्यवसाय से ग्राहक, यानी बी टू सी कॉमर्स के अंतर्गत लाया जाता है। नेक्स्ट जो है वो कहता है व्यवसाय के अंदर, यानी intra B commerce, intra business commerce. अब इसे हम एक उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं। एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या मान लेते हैं हम एक प्लांट है। अब उस प्लांट में क्या होगा, क्या एक ही डिपार्टमेंट होगा? नहीं। जैसे कि आप जानते हैं कि किसी भी बड़े से एंटरप्राइज में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या संगठन में विभिन्न विभाग स्थापित किए जाते हैं या डिपार्टमेंट्स हम जिसे कह सकते हैं। ये कौन-कौन से हो सकते हैं? सेल्स हो सकता है, मार्केटिंग हो सकता है, प्रोडक्शन हो सकता है, ठीक है, परचेज हो सकता है और उसके पर्सनल डिपार्टमेंट हो सकता है। ये सारे अलग-अलग डिपार्टमेंट हैं, ठीक है। अब ये डिपार्टमेंट्स जो हैं वो एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते हैं। अब मान लीजिए किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या जिन यूनिट्स में उत्पादन किया जाता है वहाँ पे जो सेल्स डिपार्टमेंट है वो मैन्युफैक्चरिंग यहाँ डिपार्टमेंट को बताता है कि अभी डिमांड हाई है, यानी अभी वस्तुओं की आवश्यकता ज़्यादा है, तो आपको क्या करना है, अपने प्रोडक्शन को भी बढ़ाना है। तो ये जो बिजनेस हुआ ये होता है इंट्रा बी कॉमर्स, मतलब एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट को क्या करना आता है, बिजनेस को बढ़ाने के लिए वो सारी इंफॉर्मेशन देता है जो कि रिक्वायर्ड होता है। उसी तरह अगर हम पर्सनल डिपार्टमेंट का लें तो पर्सनल डिपार्टमेंट का काम क्या है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या संगठन है उनमें व्यक्तियों की किस पोस्ट पर किस तरह के क्वालिफिकेशन की आवश्यकता है, उनको क्या करना, उनकी खोज करना, उनकी नियुक्ति करना, है ना। तो इस तरीके से हमने तीसरा जो ई बिजनेस का क्षेत्र है यानी व्यवसाय के अंदर इंट्रा बी कॉमर्स, उसको समझा। चौथा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि चौथा है ग्राहक से ग्राहक, सी टू सी कॉमर्स। इसमें क्या होता है, जो दोनों पक्ष हैं वो ग्राहक होते हैं, ठीक है बच्चों। अब जब दोनों पक्ष ही ग्राहक हैं तो वो क्या करते हैं इस स्थिति में, दोनों को ही वस्तुओं की आवश्यकता होती है। इसके लिए एक बहुत अच्छा उदाहरण मैं आपके लिए लाई हूँ, ओ एल एक्स।
आपने देखा है कि आप क्या करते हैं, आपको जिन वस्तुओं की ज़रूरत नहीं है अगर वो अच्छी कंडीशन में है तो वो आप उसको ओ एल एक्स पे बेच देते हैं और सामने वाले को जिसको उस वस्तु की आवश्यकता है उसको अगर ऐसा लगता है कि वो वस्तु उचित कीमत पर उसे मिल रही है तो वो क्या करता है, आपसे खरीद लेता है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ ग्राहक से ग्राहक, मतलब आप भी ग्राहक हैं और सामने वाला भी ग्राहक है, दोनों ही सी टू सी कॉमर्स के अंतर्गत क्या कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं या व्यवहार कर रहे हैं। तो ये चौथा हुआ, चौथा ई बिजनेस का क्षेत्र हुआ। हम अंतिम ई बिजनेस के क्षेत्र की ओर बढ़ते हैं जिसे हम कहते हैं ग्राहक से व्यवसाय, यानी सी टू बी कॉमर्स। अब इसमें क्या होता है बच्चों कि ग्राहक से व्यवसाय में ग्राहक इकट्ठे होकर स्वयं को एक क्रेता संग्रह के रूप में प्रस्तुत करते हैं। इस प्रकार संयुक्त रूप में होने के कारण लेन देन आर्थिक रूप से सस्ता पड़ता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने क्या किया कि ई बिजनेस क्या होता है उसको जाना और ई बिजनेस किस तरीके से काम करता है उसको जाना और ई बिजनेस के कौन-कौन से पांच क्षेत्र हैं हमने उसको जाना। आइए बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ई बिजनेस से प्राप्त अवसर यानी स्कोप और अपॉर्चुनिटीज़ ऑफ ई बिजनेस। जैसे कि आपने देखा कि ई बिजनेस का क्षेत्र जो है बहुत ही विस्तृत है और व्यापक है। इसमें अलग-अलग तरीके से व्यवहार होते हैं या व्यापार किए जाते हैं, हम कह सकते हैं। जैसे कि आपने देखा B to B, B to C, C to C और भी दो। अब अगर हम इसको डिटेल में समझें तो अगर इसको हम देखें तो व्यावसायिक लेन देन के जो अवसर प्रदान करता है ये जो ई बिजनेस, उनको हम इन बिंदुओं के माध्यम से समझ सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। जो ई बिजनेस होता है उसको भूमंडलीय कर दिया गया है, मतलब ये वर्ल्ड वाइड होता है। वर्ल्ड वाइड मतलब पूरे विश्व में ये इस प्रकार का व्यापार फैला हुआ है और इसके अंतर्गत आपको विश्व में कहीं भी किसी भी तरीके का व्यापार करना है तो आप इंटरनेट के माध्यम से कर सकते हैं। दूसरी चीज़ कहता है कि ये जो है वस्तुओं का क्रय विक्रय करना बिल्कुल सरल बना देता है। ये बिल्कुल सही बात है। आपको चाहे इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस ख़रीदने हो, उसमें आपको मोबाइल लेना है, फ्रिज लेना है, टीवी लेना है या कुछ भी लेना है, आप उसकी ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। आपको ड्रेसेस लेने हैं, चाहे आपको एथनिक वियर लेना है, कैजुअल लेना है, फॉर्मल लेना है, जो भी जिस तरीके के विंटर वेयर लेना है, समर वेयर लेना है, जिस तरीके के कपड़े चाहिए, रेन कोट लेना है, छाता लेना है, बॉटल लेना है, कुछ भी लेना है, इवन आपकी ग्रॉसरी, घर का किराने का सामान भी लेना है, तो वो भी आप खरीद सकते हैं। ये तो है वस्तुओं की बात। अब अगर हम सेवाओं की बात करें तो इसमें बीमा को ले सकते हैं, उसको हम आगे जानेंगे। तीसरा बिंदु कहता है कि ई व्यवसाय ने बैंकिंग व धन के हस्तांतरण की व्यापक सुविधाएँ प्रदान की हैं। बिल्कुल सही, जैसे कि मैंने ऑनलाइन पेमेंट की बात करी और उसमें मैंने बताया कि मैंने अपने बैंक के डिटेल्स डाले, अपना अकाउंट नंबर हुआ, मुझे उस अकाउंट से जो बैंक ने आ, कार्ड दिया है, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, उसके डिटेल डाले, अपना पिन डाला। तो इस वजह से ई व्यवसाय ने क्या किया है, ई व्यवसाय ने बैंकिंग के थ्रू क्या है, बैंकिंग व धन के हस्तांतरण को और अधिक आसान कर दिया गया है। आप बहुत सारे एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, पेटीएम यूज़ करते हैं, गूगल पे यूज़ करते हैं, भीम ऐप यूज़ करते हैं, और भी कई सारे ऐप हैं जिसको यूज़ करके आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं। और ये सारे पेमेंट कैसे होते हैं, क्योंकि ये जो ऐप्स हैं वो क्या करते हैं, आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं और इंस्टॉल करने के बाद उसे अपने बैंक के अकाउंट से कनेक्ट करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, आप अकाउंट में से आपके पैसों को खर्च करते हैं। आगे हम देखते हैं, अगला बिंदु कहता है संपत्ति संबंधी लेन देन को आराम से कर सकते हैं। अब अगर आप देखें तो आजकल इंटरनेट पर प्रॉपर्टीज़ भी बिक रही हैं, वहाँ पे प्रॉपर्टी के सारे डिटेल्स दिए रहते हैं, प्रॉपर्टी कितने एरिया में है, यदि आप मकान देख रहे हैं तो वो कितने एरिया में है या वो कितने फ्लोर का है, टू बी एच के है, थ्री बी एच के है, ठीक है, और उसमें और क्या-क्या कार पार्किंग की सुविधा है, गार्डन है, लॉन है, क्या-क्या चीज़ें हैं, सारी चीज़ें। साथ ही साथ वो उसमें टॉयलेट बाथरूम कितने हैं, सारी चीज़ें उसमें दी होती हैं और उसमें कॉन्टैक्ट पर्सन का नाम भी दिया रहता है तथा अप्रॉक्सीमेट प्राइस भी दी होती है कि ये प्राइस इस प्रॉपर्टी की दी गई है। बाकी नेगोशिएशन के बाद आप आ, उस व्यक्ति से मिलकर जिसकी प्रॉपर्टी है उससे आप चर्चा कर सकते हैं और उसमें ऊपर नीचे करके आप उसके साथ व्यवहार कर सकते हैं या प्रॉपर्टी का क्रय विक्रय कर सकते हैं। तो जैसे कि ये पॉइंट कह रहा है कि संपत्ति संबंधी लेन देन भी आराम से हो सकते हैं, जो कि इस उदाहरण से स्पष्ट होता है। आगे जो है ई व्यवसाय बीमा व्यवसाय के क्षेत्र में विभिन्न अवसर प्रदान करते हैं। इसमें बीमा का चयन, बीमा प्रीमियम की भुगतान इत्यादि सारे आते हैं। जैसे कि बच्चों आपने कई बार टीवी पर एक एग्जाम्पल भी पढ़ा होगा, ठीक है, टीवी पर एक एडवर्टाइजमेंट भी देखा होगा, उसमें अक्सर लिखा हुआ आपने देखा है या बहुत स्पीड में वो क्या कहते हैं, आपने सुना है? यहाँ हम उसे धीरे से पढ़ेंगे। Mutual fund investments are subject to market risk. Read all schemes related document completely.
इसका मतलब ये है कि जो म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं ये मार्केट रिस्क से संबंधित हैं। किसी भी प्लान को लेने से पहले उसके सारी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसको अच्छे से पढ़ें। ये बीमा के लिए मैंने आपको एक उदाहरण दिया जो अक्सर आपको टीवी पे एज एडवर्टाइजमेंट दिखाता है और बड़ी ही स्पीड में वो इस स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। ठीक है, आज हमने उसे थोड़ा स्लो पढ़ा है और समझने की कोशिश की है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो बिंदु कहता है वो है आसानी से भुगतान। अब किस तरीके से आसानी से भुगतान होता है? जैसे कि मैंने आपको बताया, through credit card, debit card आसानी से ऑनलाइन पेमेंट की जा सकती हैं। और क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड क्या होता है, ये इससे पहले के चैप्टर्स में मैंने आपको अच्छे तरीके से समझाया हुआ है। अगला बिंदु कहता है कि ई बिजनेस ने विदेशी व्यापार को सरल बना दिया है। बिल्कुल, आप बैठे-बैठे क्या कर सकते हैं, टिकट्स बुक कर सकते हैं, प्लेन की टिकट्स बुक कर सकते हैं, साथ ही साथ ट्रेन के टिकट बुक कर सकते हैं, अब तो बस टिकट भी बुक कर सकते हैं। तो आप देश ही नहीं विदेश में भी क्या कर सकते हैं, अब आप घूम करके आ सकते हैं, साथ ही साथ वहाँ व्यापार कर सकते हैं। वहाँ की जो चीज़ें हैं, मतलब आप अगर वहाँ से कुछ वस्तुओं को लाना चाह रहे हैं तो उन वस्तुओं की कीमतों को पता कर सकते हैं। आजकल सारी जानकारी इंटरनेट पे क्योंकि अवेलेबल होती है। अगला है परिवहन सुविधाएँ प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि परिवहन सुविधा में आप क्या कर सकते हैं, टिकट बुकिंग कर सकते हैं, प्लेन की टिकट बुक कर सकते हैं, ट्रेन की टिकट बुक कर सकते हैं, बस टिकट बुक कर सकते हैं, ओला कैब बुक कर सकते हैं और भी कई तरीके से परिवहन की जितनी सुविधाएँ आज के ज़माने में उपलब्ध हैं वो भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला बिंदु। अगला बिंदु कहता है अंतर्राष्ट्रीय वित्त के क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के अवसर प्रदान करते हैं, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संस्थागत ऋण, बॉन्ड बिल भुगतान इत्यादि। और अंतिम बिंदु कहता है जो ई बिजनेस होता है वो फुटकर व्यापारी, थोक व्यापारी और उत्पादकों को नज़दीक लाने की कोशिश करता है ताकि ये मिलजुल कर एक साथ काम करें और कस्टमर यानी उपभोक्ता को और अच्छी सर्विस दे। तो बच्चों आपने ये अवसर जो देखे, अगर हम मैं आपको एक जीवंत उदाहरण दूं तो आप इसको और अच्छे से समझ सकते हैं। कई बार आप लोग घर में क्या करते हैं, अपनी मम्मी से कहते हैं कि मम्मी बहुत ज़ोरों से भूख लगी है, लेकिन घर का कुछ भी खाने का मूड नहीं है। तो आप लोग क्या करते हैं, आजकल बहुत से बच्चे या बहुत से घर के लोग पिज़्ज़ा ज़्यादा पसंद करते हैं, तो वो क्या करते हैं, तुरंत पिज़्ज़ा ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं और with in half an hour वो पिज़्ज़ा आपके घर डिलीवर हो जाता है। या तो आप उसको ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं या कैश ऑन डिलीवरी करते हैं। ये एक बिज़नेस है, ठीक है, ये एक प्रकार का ई व्यापार हुआ है ना।
तो या आप इसके अलावा भी आप देख सकते हैं ज़ोमैटो हुआ, स्विगी हुआ, इसके थ्रू भी आप ऑनलाइन फूड डिलीवर करते हैं। ये बहुत छोटे छोटे एग्जाम्पल्स हैं बच्चों, लेकिन ये जो एग्जाम्पल हैं वो आपको ई बिज़नेस को समझने में मदद करेंगे, क्योंकि आपने क्या किया, एज ए कस्टमर अपने फूड आइटम को बुक किया, ठीक है, और आपने अब जिस तरीके का पेमेंट मेथड जो है वो डाला है वो आप पे डिपेंड करता है। और आपको क्या हुआ, घर बैठे बैठे वो गर्मा गर्म खाना आपके पास पहुंच गया बिना आपको परेशान हुए, है ना। तो यही एक ई बिज़नेस का पार्ट है।